12 मार्च यानि बीते मंगलबार को यूपी के फिरोजाबाद में एक सरकारी अस्पताल में रोज की ही तरह सामाने दिन होता है अस्पताल में इलाज के लिए कई लोगों की भीड आई हुई थी और सभी लाइनों में लगकर अपने अपने पर्चे बनवा रहे थे सभी लोग डॉक्टर से अपने चेक अप के लिए अपनी बारे का इंतजार कर रहे थे इसे बीच एक महिला अस्पताल में अपने मूगों को अपने टुपटे से छुपा कर डाखिल होती है और बाकी लोगों की तरह लाइनों में लगकर अपना भी पर्चा बनवाती है टीम के नजारे जैसा लग रहा होगा जहां हीरो अपना हुलिया बदल कर लोगों को एक्सपोज करता है लगना भी चाहिए क्योंकि ये IPS आफिसर कुछ काम ही ऐसा खरती है इस घटना के बारे में कुछ और जानने से पहले इस घटना को शुरू से जानते हैं दरसल IPS आफिसर सदर कृतिराज के पास लगातार ये शिकायते आ रही थी इरोजाबाद के दीदा माई प्रात्मिक स्वास्ते केंदर में मरीजों के साथ बुरा वहवार किया जा रहा है डॉक्टर मरीजों से सही से बात नहीं करते हैं और नाहीं समय पर दवाईयां दे रहे हैं यहां तक कि राविच के मरीजों को भी यहां घंतो लाइनों में लगकर इंतजार करना पड़ रहा है इने सब शिकायतों की जाच करने के लिए SDM सदर कृतिराज ने अस्पताल में खुद ही जाने का फैसला लिया और एक आउन इंसान की तरह दीदा माई अस्पताल में पहुंसती हैं जब वहाँ लोगों को यह पता चलता है तो लोग कहने लगते हैं कि SDM मैडम निरिक्षार करने आई हैं और लोगों ने अपनी अपनी शिकायते बताना शुरू कर दिया SDM सदर कृतिराज भी वहाँ के स्टाफ और डॉक्टर्स का रवया देखकर बताती हैं कि डॉक्टर्स मरेजों से सही से बात नहीं करते तो उन्हें ये पता चलता है कि दवा खाने में आदे से ज़्यादा दवाईयां जो हैं एक्सपायर हो चुकी हैं और वे कुछ डब्बे बाहर गुसे में फेक देती हैं इस मामले का ये वीडियो जो है काफी वाइरल हो रहा है सोशल मीडिया पर और अब इस मामले में राजनीती भी शुरू हो गई है समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने टूइट कर कहा कि महिला अधिकारी को समल कर रहना होगा नहीं तो डॉक्टर और दवायों के बिना चलने वाली के बीमार चिकित सा विवस्था के खुलासे के बाद बीजेपी सरकार कहीं ग्यान वर्धन के बहाने उनको अध्यन करने के लिए कहीं विदेश न भेज़ दे उन्होंने सीधे सीधे बीजेपी पर ताना कसते हुए कहा कि अब महिला अधिकारी को समल कर रहना होगा नहीं तो बीजेपी उन पर कड़ा एक्शन ले सकती है साथ ही अखले से आदब ने यह भी कहा कि इस मामले के खुलासे के बाद स्वास्ते मंतरी खुद ही अस्वस्त होकर पड़े हुए हैं लगता है कि अब उनकी एक्सपाइरी आ गई है इस मामले में यूपी सरकार या फिर फिरोजाबार देम की तरफ से अभी कोई बयान नहीं आया है फिलिए अब जानते हैं SDM सदर प्रतिराज के बारे में कुछ बाते प्रतिराज 2020 बैज की IS हैं और UPSC ए एक्जाम में उनकी 106 रैंक आई थी सोशल मेडिया पर काफी एक्टिव हैं और इंस्टाग्राम पर उनके एक लाग से भी ज्यादा फॉलोवर हैं प्रतिराज जासी की रहने वाली है और जासी के ही सैन फ्रिंसिसको कॉन्वेंट स्कोल में उन्होंने अपनी पढ़ाई की और फिर जासी के जय अकैडमी में बारवी की जासी से ही उन्होंने बीटेक किया और 2020 में पहले ही अटेंप में उन्होंने IAS की परेक्षा क्रायक कर ली तो ये थी IAS सदर कृतिराथ से जुड़ी कुछ खबरें आप इस घटना के बारे में क्या आप सोचते हैं कॉमें सेक्षन में हमें अपने सुझाव जरूर बताएं तब तक के लिए देखते रहें लोगों से लोगों तक धन्यवाब